A very good evening to all of you. सभी प्यारे बच्चों का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मैं हूं आपका होस्ट, आपका ट्यूटर अमन बहल। देखिए, कुछ बच्चे मुझसे कह रहे थे कि कुछ दिनों से इजी आर्टिकल्स आ रहे हैं, तो आज आपका चैलेंजिंग वाला आर्टिकल आ चुका है। Questionable Intent इस आर्टिकल का टाइटल है। ये Editorial आपको बताएगा कि यूएपीए जैसा कानून अब महाराष्ट्र की सरकार अपने प्रदेश के लिए बना रही है। ऐसी मंशा जो है महाराष्ट्र सरकार ने दिखाई है। तो अगर ऐसा कानून सेंटर स्टेट सब जगह लग जाएगा तो इससे लोगों की आवाज़ दबेगी। शुरू करेंगे इस आर्टिकल को अपने क्विज के साथ में। जो भी क्लास आप लेते हैं मेरे साथ, हमेशा लास्ट में टेस्ट किया करें आपने कितना सीखा। और टेस्ट करने का सबसे अच्छा है तरीका कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तो क्वेश्चंस आपके सामने हैं, क्लास के लास्ट में इनको एक अटेम्प्ट देंगे। ग्यारह में से ग्यारह नंबर मिल जाएं तो आइसिंग ऑन द केक, सोने पे सुहागा। तो चलिए मन से क्लास को लेना, आइए लेक्चर को शुरू करते हैं। ऑलराइट, देखिए इंटेंट, आपने एक वर्ड सुना होगा इंटेंशन। इंटेंट और इंटेंशन दोनों नाउन्स हैं और दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। ऐसा कह दो कि इंटेंशन की शॉर्ट फॉर्म है इंटेंट, इरादा बोलते हैं इंटेंशन को या इंटेंट को। और क्वेश्चनेबल का क्या मतलब होता है? याद रखें English में जितने भी वर्ड्स जिनके लास्ट में एबल आता है वो सभी एडजेक्टिव हैं, और एबल का मतलब होता है योग्य। क्वेश्चनेबल का मतलब हो जाएगा सवाल किए जाने योग्य, समथिंग दैट कैन बी या शुड बी क्वेश्चन्ड। वैसे ही आंसरेबल बना दो, ऐसी चीज़ जिसका जवाब दिया जा सके, आंसरेबल। वैसे ही एडजस्टेबल बना दो, ऐसी चीज़ जिसको एडजस्ट किया जा सके। पार्डनेबल, ऐसी चीज़ जिसको पार्डन किया जा सके, माफ़ किया जा सके। अगर आपने कुछ ऐसा काम किया जो आसानी से आपको माफ़ी मिल जाए तो इट्स अ पार्डनेबल, पार्डनेबल ऑफेंस, समझ रहे हो? तो एबल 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 लास्ट में जहाँ लग जाए मतलब होगा योग्य, और ये सारे होते हैं एडजेक्टिव्स। अभी जो English का नया कोर्स डिजाइन हो रहा है उसमें ये सारे वर्ड्स बनाने आपको मैं सिखा रहा हूँ, नाउन से वर्ब, वर्ब से एडजेक्टिव कैसे है ना चेंज किए जाए। चलो अब एक छोटा सा टेस्ट है आपका। रिप्लेस, रिस्पेक्ट और प्रिडिक्ट, इन तीनों वर्ब्स को एबल से जोड़ करके तीन नए वर्ड्स बनाने हैं। वर्ब्स को हमें यूज़ करके मतलब चेंज करके फॉर्म इनकी एडजेक्टिव्स में चेंज करना है। कोशिश करो, जब खुद से करोगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। कमेंट्स में डालना रिप्लेस, रिस्पेक्ट और प्रिडिक्ट को एबल लगा के क्या बनाओगे। बढ़े आगे, चलिए। कह रहे Maharashtra bill to tackle extremism is liable to widespread misuse. कह रहे महाराष्ट्र का जो बिल है, अब ये बिल कौन सा है? ये होटल में खाना खाया उसका बिल नहीं है, बी बड़ा है इसका। जब भी बिल का बी बड़ा हो तो मतलब वो बिल बता रहा है किसी कानून को, किसी लॉ को, जो अभी लॉ बना नहीं है लेकिन उसको सिर्फ पार्लियामेंट में या असेंबली में रखा गया है, समझ गए ना। तो महाराष्ट्र का जो प्रपोजल है कानून बनाने का, जो बिल है। और किस लिए भाई, क्यों बनाएंगे कानून? ये कानून या बिल बनाएगा इसलिए बनाया जाएगा ताकि टैकल किया जा सके, सामना किया जा सके एक्सट्रीमिज्म का, उग्रवाद का। कह रहा है ये बिल ये है लाइबल। लाइबल वर्ड के दो मीनिंग्स अंग्रेजी में। पहला मीनिंग होता है उत्तरदायी, दूसरा मीनिंग होता है देनदार। उत्तरदायी होते हैं तब आप उत्तर देने के लिए, जवाब देने के लिए आप देनदार होते हैं, और देनदार तो वैसे आप समझते ही हैं। तो ये जो बिल है ये उत्तरदायी होगा या देनदार होगा बहुत बड़े स्केल पे, वाइड स्प्रेड स्केल पे मिसयूज का, दुरुपयोग का। तो ये बिल जैसे ही आएगा, सरकार इसको लाएगी, फिर इसी बिल को यूज़ करके कानून बना के सरकार लोगों की आवाज़ दबा सकती है, बड़े स्केल पे इसका, समझ गए ना, गलत इस्तेमाल हो सकता है। महाराष्ट्र बिल आप समझ गए हैं, कानून की बात हो रही है, वर्ब है इसकी इज। सब्जेक्ट्स मिलेंगे ग्रीन में, हर रोज़ की तरह ध्यान दिया करो। वर्ब्स मिलेंगी आपको पिंक में। लाइबल मैंने आपको बता दिया, उत्तरदायी या देनदार बोलते हैं। हिंदी में लिख करके लाया हूँ आज सारे सिनोनिम्स, सारे मीनिंग्स, ताकि आप अच्छे से रिलेट कर पाएँ। टैकल का मतलब होता है किसी चीज़ से लड़ना, जूझना, उसका सामना करना। अब ये जो निपटना, सामना करने वाला वर्ड है ना टैकल, ध्यान देना, इसके बहुत सारे सिनोनिम्स हैं, जैसे deal with, cope up with, put up with, contend with. सब में विद लगाया जाता है जब भी किसी से निपटा जाए या सामना किया जाए। डील विद अ प्रॉब्लम या टैकल अ प्रॉब्लम। ध्यान ये देना है कि इन सब के साथ विद लगता है, टैकल विद नहीं लेता। तो टैकल विद एक्सट्रीमिज्म आप ऐसा नहीं लिखेंगे, हाँ, लेकिन आप डील विद एक्सट्रीमिज्म लिख सकते हैं, आप कंटेंड विद या पुट अप विद एक्सट्रीमिज्म लिख सकते हैं। तो ये विद वाला चक्कर याद रखें, टैकल के साथ में नो प्रेपोजिशन। अब ये जो चार आपने सिनोनिम्स देखे, इनमें एक सिनोनिम में मैंने गलती कर रखी है, पकड़ में आई आपके? जानबूझ के किए गई हैं ताकि आपका दिमाग चले। बहुत बार बता चुका हूँ, अंग्रेजी में कॉप अप विद नाम का कोई वर्ड है ही नहीं। ये जो लिखा जाता है, बोला जाता है, गलत बोला जाता है। सही वर्ड क्या है जी? सही वर्ड है कॉप विद, ठीक है ना। तो याद रखना, पुट अप विद तो ठीक है, लेकिन कॉप अप विद नाम का कोई वर्ड अंग्रेजी में नहीं है। कॉप के साथ में अप नहीं लगता। चलिए अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं। हल्के तरीके से लेना, आर्टिकल तो मुश्किल है पढ़ने में, लेकिन लाइट मूड में, लाइट वेट से अपने जो है इस आर्टिकल को समझेंगे। आर्टिकल की सारी वोकैब पर नजर डालते हैं, सारे वर्ड्स एक साथ देख लो ताकि इसको अच्छे से पढ़ सको। क्लास को एक लाइक और एक शेयर जरूर से देना। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको at the rate your English tutor type करना है, टेलीग्राम में आपको ग्रुप मिल जाएगा। साथ ही Yet App पे आप तैयारी कर सकते हैं अपने एग्जाम्स की, चाहे एसएससी हो, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग हो, यूपीएससी का हो या बैंकिंग का हो। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में दिया गया है। राइटिंग के कोर्स में आप सीख सकते हैं राइटिंग, लगभग 60 से 70 घंटों में फ़ायदा आप ले सकते हैं इस कोर्स का। यूपीएससी के कोर्स में आप अपना मीडियम चेंज कर सकते हैं, किसी और लैंग्वेज से इंग्लिश में माइग्रेट कर सकते हैं। यूपीएससी के सभी एस्पेक्ट्स कवर्ड हैं, answer writing, essay writing, descriptive writing, C SAT. SSC और बैंकिंग के कोर्स में आपको सारे वैरायटी के क्वेश्चन सोल्व करना सिखाया जाता है। 100 से सवा घंटों के कोर्सेज हैं, आप भरपूर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, टीम का नंबर है व्हाट्सअप, आप इस नंबर पर टीम से जुड़ सकते हैं वाया व्हाट्सअप।
ऑलराइट, वोकैब शीट अपनी आज की पांच वर्ड्स हैं। जूम इन कर देता हूँ थोड़ी सी ताकि ठीक से पढ़ पाओ। पहला वर्ड है जी क्रैक डाउन। देखिए क्रैक जो है ना वर्ब, इसका मतलब होता है हंटर चलाना, है ना। क्रैक ऑफ द व्हिप आपने सुना भी होगा, हंटर की आवाज़। क्रैक डाउन का मतलब होता है जी जब कोई अथॉरिटी, कोई सरकार शिकंजा कसे, गलत काम को रोके या गलत काम करने वालों को पकड़ पकड़ के ठोके, जेल में डाले, समझ गए। तो शिकंजा कसने को, कंट्रोल करने को अंग्रेजी में बोलते हैं क्रैक डाउन करना। जैसे कोई जेलर हाथ में हंटर लेकर के अपराधियों को ठीक करता है। Tax authorities have started cracking down on tax evaders. Tax की अथॉरिटीज़ ने, टैक्स के अधिकारियों ने शुरू कर दिया है, स्टार्ट कर दिया है शिकंजा कसना, क्रैक डाउन करना टैक्स इवेडर्स पे, टैक्स चोरों पे। टैक्स इवेडर वो आदमी है जो, समझ पा रहे होंगे आप, टैक्स को इवेड कर रहा है, अपना टैक्स भर नहीं रहा है, उससे बचने की कोशिश कर रहा है, टैक्स चोर। क्रैक डाउन को क्लैंप डाउन करना भी बोलते हैं, रेन इन करना भी बोलते हैं। रेन यानी लगाम, इन मतलब अंदर, किसी आदमी को लगाम लगा के अपने पास खींचना, उसके ऊपर शिकंजा कसना। तो ये फ्रेजल वर्ब आज मैंने आपसे क्विज में पूछी है, ध्यान दे लेना। रेन की एक और स्पेलिंग भी है, आर ई आई जी एन। ये रेन अलग रेन है, इसका मतलब होता है शासन। रेन ऑफ बादशाह अकबर, रेन ऑफ महाराणा प्रताप, वो अलग शासन वाला रेन है, उससे इस वर्ब को, रेन को, बिना जी वाली को कंफ्यूज नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है जी कैनवस। अगर आप शूज़ वगैरह पहनते हैं तो आपने कैनवस के शूज़ बहुत पहने होंगे स्कूल में, पीटी शूज़ बोलते हैं जिनको। कैनवस का मतलब होता है कपड़ा, जिसके ऊपर आर्टिस्ट अपनी, है ना, पेंटिंग बनाता है, जिस कपड़े के आप जूते पहनते हैं, टेंट बनाते हैं। लेकिन वो कैनवस जो है उसमें सिंगल एस होता है, ये कैनवस है डबल एस वाला, यानी ये एक अलग वर्ड है। अब इसके दो मीनिंग्स हैं। डबल एस वाला कैनवस जो है, इसका पहला मीनिंग होता है किसी से कुछ मांगना, सपोर्ट मांगना, हेल्प मांगना, वोट मांगना, जवाब मांगना। और दूसरा मीनिंग होता है किसी चीज़ को डीपली एनालाइज करना, गहरे से विश्लेषण करना। कपड़े वाले कैनवस से इस वर्ड का कोई कनेक्शन नहीं है, उसमें सिंगल एस लगा होता है, वो एक नाउन है। ये डबल एस वाली एक वर्ब है, कैनवस, कैनवस सपोर्ट और कैनवस समथिंग, किसी चीज़ को डीपली एनालाइज करना। दोनों ही तरीके से यूज करके दिखा रहा हूँ इस वर्ड को। The PM spend the whole election campaign canvassing for support. PM ने स्पेंड कर दिया पूरा इलेक्शन का कैंपेन, पूरा अभियान, अभियोग, अभियान, है ना, कैनवस करते हुए, इकट्ठा करते हुए लोगों के सपोर्ट को। दूसरा वाला मीनिंग देखो, the documents relating to the fraud are being canvassed. Documents जो फ्रॉड से जुड़े हुए हैं उनको कैनवस किया जा रहा है, एनालाइज किया जा रहा है डीपली बाय द सीबीआई। तो ये पहला वाला मीनिंग जो है किसी सपोर्ट को, है ना, या किसी के हेल्प को, वोट को मांगना, उसके लिए एक और वर्ड होता है अंग्रेजी में, सॉलिसिट, है ना। मैंने आपसे, आपने मुझे फ़ोन किया, मैसेज किया, सर मेरा एग्जाम है, ये मुझे नहीं आता, तो आप मेरी एडवाइस को कैनवस या सॉलिसिट कर रहे हो, मुझसे मांग रहे हो, तो ये सॉलिसिट नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे।
होते तो ये पांच वर्ड हैं, लेकिन ये पंद्रह वर्ड मना करो आप, हर वर्ड से दो तीन वर्ड्स कनेक्टेड हैं। अगला वर्ड है ड्रैकोनियन। इस पर एक छोटी सी कहानी बताता हूँ, इस वर्ड को हमेशा याद रख सकोगे। ग्रीक या रोमन मिथोलॉजी में ड्राको नाम का एक पॉलिटिशियन था, स्टेट्समैन था। जैसे हमारे यहाँ आचार्य चाणक्य थे, वेस्ट में इटली में मैकियावेली थे, वैसे ग्रीक मिथोलॉजी में ड्राको नाम का एक स्टेट्समैन था, एक राजनेता था। वो क्या करता था, वो हर अपराध की सज़ा मौत की सज़ा देता था। किसी ने चोरी किया तो उसको टांग दो, किसी ने मर्डर किया तो भी टांग दो, कोई ऑफिस लेट आया तो उसको भी टांग दो। तो ड्राकोस मशहूर था अपने कड़े कानून के लिए। तो वहीं से हमने ड्रैकोनियन नाम का एक वर्ड बनाया हुआ है। ड्राकोस की तरह या ड्राकोस के कानून की तरह बहुत कोई चीज़ स्ट्रिक्ट हो, हार्श हो, कड़ी हो या दमनकारी हो, समझ गए? ऐसे इस वर्ड को कनेक्ट करना। The government has impose draconian penalties, सरकार ने लगा दी हैं, इम्पोज कर दी हैं बहुत कड़ी पेनल्टियां, बहुत कड़े दंड। और क्यों? For anyone found in possession of illegal drugs, किसी भी आदमी के लिए जो पाया जाता है पोजेशन में, जो पाया जाता है साथ में इलीगल ड्रग्स के, जिसकी जेब में ड्रग्स पाई जाती है। चलिए ये वर्ड ड्रैकोनियन ऐसे याद रखना, draconian measures, draconian law, draconian, ठीक है ना, बड़ा स्ट्रिक्ट जो भी कोई चीज़ हो। इसके लिए एक और वर्ड है हैवी हैंडेड। आपका हैंड बड़ा हैवी है, बड़े सख्त हाथ से आप डील कर रहे हैं, ड्रैकोनियन वे के अंदर काम कर रहे हैं। अगला वर्ड है एविक्ट। ये वर्ड आप न्यूज़पेपर में बहुत पढ़ोगे। एविक्ट का मतलब होता है किसी जगह को किसी से खाली करवाना, किसी इंसान को कहीं से फेंक देना, निकाल देना। जैसे घर का किराया नहीं दिया तो आपको मकान मालिक क्या करता है, एविक्ट कर देता है, थ्रो कर देता है, फोर्स आउट कर देता है। The family were evicted from their house, family members को एविक्ट कर दिया गया घर से। और क्यों? For failing to pay the rent, fail करने के लिए, नाकामयाब रहने के लिए रेंट को पे करने में। तो निकालने वाला वर्ड है इजेक्ट, आउस्ट, डिसलॉज, इसके सिनोनिम्स हैं। You will see the word evict today in the article. चलिए लास्ट वर्ड है डिस्पेंसेशन, बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, दो मीनिंग्स हैं इसके। पहला मीनिंग होता है जी सिस्टम, रिजीम, सरकार या प्रशासन। राजस्थान डिस्पेंसेशन यानी राजस्थान की सरकार, सेंट्रल डिस्पेंसेशन मतलब सेंटर की सरकार। और दूसरा मीनिंग होता है जी रिलैक्सेशन, छूट या डिस्काउंट। अगर आपको डिस्पेंसेशन मिला है कि तीन दिन ऑफिस मत आओ, समझ गए ना, तो वो एक छूट है। और अगर आपके ऑफिस के प्रशासन की बात करें, that is your office dispensation या, तो दोनों वर्ड्स, दोनों मीनिंग रखने वाला एक सिंगल वर्ड है, ध्यान रखना इस बात को। A new political dispensation has been set up in Sri Lanka. एक नया राजनीतिक प्रशासन जो है सेटअप कर दिया गया है पैसिव वॉइस में श्रीलंका में। तो ये पहला वाला मीनिंग। दूसरा वाला, the students got a dispensation, लड़कों को, स्टूडेंट्स को, लड़कियों को, बच्चों को एक छूट मिली, डिस्पेंसेशन मिला फ्रॉम एग्जाम्स, एग्जाम से, और क्यों? ड्यू टू द पेंडेमिक, महामारी की वजह से। अब जो इसका प्रशासन वाला मीनिंग है उसके लिए वर्ड होता है एक रिजीम।
ठीक है ना, इंडियन गवर्नमेंट्स रिजीम, तो रिजीम जो वर्ड आप आर्टिकल में आज देखेंगे। डिस्पेंसेशन आज आया नहीं है आर्टिकल में, लेकिन किसी दिन आ जाएगा तो इसका सेकंड वाला मीनिंग भी आ रहा होगा, कभी फर्स्ट वाला भी आ रहा होगा, याद रखने अपने को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल पे आओ, एक समरी आपको दें किस बारे में लिखा हुआ है। देखो अपने देश में कानून है UAPA, unlawful activities prevention act, और बड़ा ही कड़ा कानून है। इसके पहले जो उत्तराधिकारी किसका बनाया, इससे पहले दो कानून और थे, टाडा और पोटा। आपने सुना होगा टाडा पोटा, ज़्यादा अंदर घुसेंगे नहीं इनके, संजय दत्त पे लगा था टाडा। तो ये कानून जो है ना, ये आतंकवादी गतिविधियों को रोकने के लिए यूज़ होते हैं, लेकिन इनका मिसयूज़ भी बहुत होता है। अगर सरकार को कोई आदमी, कोई नेता, कोई बड़ा छोटा आदमी पसंद नहीं आ रहा, तो सरकार उस पर UAPA लगाएगी और उसको जेल में डाल देगी। अब जिस पे UAPA लग गया वो आदमी बिना सुनवाई के कई सालों तक जेल में रखा जा सकता है। तो आपकी आज़ादियों को काट छांट करने के लिए इन कानूनों का मिसयूज़ सरकारें करती हैं। अब रिसेंटली क्या हुआ, महाराष्ट्र की सरकार ने UAPA का एक भतीजा, इसके जैसा एक कानून महाराष्ट्र के लिए भी बना दिया। हमारा आर्टिकल कह रहा है जी एक तो था ही जिससे हम इतने परेशान हैं, जिसको हटवाने के लिए इतनी मांग हो रही है, आप एक नया लेके आ रहे हो महाराष्ट्र में। ये कानून आप यूज़ करेंगे एडवोकेट्स को, लॉयर्स को और एक्टिविस्ट की जबान को बंद करने के लिए। हमें अच्छे से पता है आप इस बार तो इस कानून को नहीं ला पाओगे क्योंकि आप लाए हो गलत वक्त पे, ये पास नहीं होगा, लेकिन आपका इंटेंट बड़ा क्वेश्चनेबल है, आपकी मंशा पे अब हमें शक हो गया। किसकी? महाराष्ट्र सरकार की। आज की टोन है क्रिटिकल, ऑफकोर्स क्रिटिसाइज कर रहा है और कंसर्न्ड है, चिंताजनक है कि ये कानून आज तो फेल हो गया लेकिन कल तो आप ले ही आओगे, आज नहीं तो कल हमें देखने को मिलेगा। कह रहा है जी the bill, the bill tabled by the Maharashtra government to tackle unlawful activities by organisations linked to the left wing extremism is unnecessary. कह रहे जो बिल है, बिल याद है ना, बड़ा बी है तो मतलब कानून बनाने वाला कोई प्रपोजल। कह रहे जो बिल है या कानून बनाने वाला प्रपोजल है जिसको टेबल किया गया है, टेबल करना यानी कि पेश करना। अगर आपने संसद में, असेंबली में किसी चीज़ को रखा है प्रपोजल को, तो वो सबके सामने पेश किया है, टेबल पर रखा है। कह रहे वो वाला बिल जो टेबल पे रखा गया है, जो पेश किया गया है महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा, और क्यों? ताकि जूझा जा सके, सामना किया जा सके, निपटा जा सके अनलॉफुल एक्टिविटीज से, गैर कानूनी गतिविधियों से। और ये कौन करते हैं? ये होती हैं ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा, ऐसे ही संस्थाओं के द्वारा जो जुड़ी हुई हैं लेफ्ट विंग यानी वामपंथी एक्सट्रीमिज्म से, उग्रवाद से, या इसको आसान शब्दों में कहें तो नक्सलपने से। कह रहा है ये बिल जो है ये बड़ा अननेसेसरी है, गैर ज़रूरी है। अच्छा और क्या है जी ये? कह रहा है एंड परहैप्स इवन अनकॉन्स्टिट्यूशनल, शायद ये यहाँ तक कि असंवैधानिक भी हो, कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट भी हो। तो बिल जो है ना केवल गैर ज़रूरी है बल्कि शायद असंवैधानिक भी हो सकता है। संविधान समझते हैं आप, कॉन्स्टिट्यूशन अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो संविधान के खिलाफ हो। बिल सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है, बिल के लिए एडजेक्टिव आया है जो टेबल्ड है, जिसको पेश किया गया है, वर्ब की थर्ड फॉर्म एडजेक्टिव।
चलिए, एक्सट्रीमिज्म, उग्रवाद, रेडिकलिज्म, जिंगोइज्म, है ना, बहुत मरने मारने वाला काम जो करते हैं आप, फैनेटिसिज्म दिखाते हैं, उसको बोलते हैं एक्सट्रीमिज्म। कह रहे हैं when existing laws seem adequate to tackle extremism and the area affected by left wing extremism is limited in the state, the only reason such a proposal has been made could be an oblique intent. कह रहा है जी व्हेन यानी कि जब एग्जिस्टिंग लॉज हैं, ऐसे कानून जो एग्जिस्ट करते हैं जो हाल में अभी चल रहे हैं, कह रहे जब हाल के कानून जो हैं वो दिखाई देते हैं सीम कि वो एडिक्वेट हैं, वो पर्याप्त हैं निपटने के लिए उग्रवाद से, नक्सलवाद से। कह रहा है जब ऐसा है, अच्छा और कौन सी चीज़ है, कह रहा है एंड व्हेन जब ये जो एरिया है जो अफेक्टेड है, प्रभावित है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से, नक्सलवाद से, वो बहुत लिमिटेड है, बहुत सीमित है इस स्टेट में, महाराष्ट्र में। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, नक्सलवाद आपको महाराष्ट्र में मिलेगा लेकिन बहुत कम मिलेगा, आसपास के स्टेट से थोड़ा बहुत लगती हुई बाउंड्री में मिलेगा। कह रहे जब ये दोनों चीज़ें हैं तो हुआ क्या, तो हुआ ये कि खाली एक रीजन है, ओनली रीजन, ऐसे एक प्रपोजल को बनाए जाने का, ऐसा एक प्रपोजल क्यों बनाया गया है, वो रीजन हो सकता है एक ऑब्लिक सा इंटेंट, एक अप्रत्यक्ष सी कोशिश या मंशा। ऑब्लिक का मतलब होता है इनडायरेक्ट, सीधी सीधी नहीं, घूम करके। तो आप एक अपनी एक ऑब्लिक इंटेंट दिखा रहे हैं, और क्यों इंटेंट है जी to crack down on lawyers, dissenters and human right activist, कि आप क्रैक डाउन करें, शिकंजा कसें वकीलों पे, सरकार के विरोधियों पे, डिसेंटर्स पे और मानव अधिकारों के लिए लड़ने वाले या ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट पे। और ये लोग कौन है भाई? ये वो लोग हैं involve in taking up the cause of the marginalised. ये वो लोग हैं जो इन्वॉल्व हैं, शामिल हैं टेक अप करने में, जिम्मा लेने में, कॉज को, जिम्मेदारी को समाज के हाशिए पर रहने वाले लोगों की, मार्जिनलाइज्ड और सबसे गरीब तबके की। समझ गए ना? जब आपकी स्टेट में एक्सट्रीमिज्म है ही नहीं, जब ऑलरेडी एक्सट्रीमिज्म से लड़ने के लिए सेंटर के कानून लगे हुए हैं, तो आपका ये बिल लाना जो है इसका एक ही रीज़न हमें दिखाई जान पड़ता है कि प्रपोजल इसलिए बनाया गया है कि आप इनडायरेक्ट वे में अपनी मंशा दिखा रहे हो कि कैसे भी करके इस बिल को, इस कानून को यूज़ करके आप शिकंजा कसें मानवाधिकारों के लिए लड़ने वाले लोगों की, लोगों पर, जो कि समाज के सबसे गरीब तबकों के लिए सरकार से भिड़ जाते हैं, सरकार के खिलाफ डिसेंट दिखाते हैं। चलो, लॉज की वो है सीम। सेंटेंस लंबा था लेकिन कोशिश की है मैंने, बिल्कुल दसवीं क्लास का बच्चा भी समझ सके। अब स्ट्रक्चर देखो इसकी। व्हेन से दो चीज़ें जुड़ी हुई हैं, लॉज की वर्ब है सीम, पहली चीज़ है लॉज, और दूसरी वर्ब है एरिया की वर्ब है is. When laws seem adequate and when area is limited. यहाँ दूसरी बार व्हेन लिखने की जरूरत नहीं है। मेन सेंटेंस शुरू हुआ ओनली रीजन से। ओनली रीजन की वर्ब है कुड बी, और रीजन किस चीज़ का कि ये प्रपोजल क्यों बनाया गया, प्रपोजल की वर्ब है has been made, passive voice perfect tense. Oblique मैंने आपको बता दिया, अप्रत्यक्ष, परोक्ष बोल सकते हैं इसको, सीधा सीधा ना हो जो इनडायरेक्ट हो। इंटेंट यानी इरादा।
डिसेंटर वो आदमी होता है जो सरकार का विरोधी होता है, सरकार की बातों पे, पॉलिसीज पे अपना ऑब्जेक्शन दिखाता है। क्रैक डाउन करना, शिकंजा कसना, क्लैम्प डाउन करना। मार्जिनलाइज्ड वो लोग हैं जो हाशिए पे रहने वाले हैं, जिनके पास घर नहीं है, नौकरी नहीं है, खाना नहीं है, समाज में सबसे निगलेक्टेड है। टेक अप द कॉज करना एक ईडियम है, एक फ्रेज है, किसी के मकसद का जिम्मा उठाना, किसी के लिए किसी की आवाज़, किसी के लिए अपनी आवाज़ को बुलंद करना, ठीक है, take up the cause of somebody. चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहे the bill may fall foul of constitutional provisions. कह रहा है इतना ही नहीं, ये बिल जो है, ये कानून जो बनने वाला प्रपोजल है, हो सकता है ये विरुद्ध चला जाए, फॉल फाउल कर जाए। फॉल फाउल करना, किसी के खिलाफ चले जाना। जैसे फाउल होता ना कैरम बोर्ड में, फुटबॉल में, वैसे ये बिल भी कैरम बोर्ड और फुटबॉल में फाउल मारेगा कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ, कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविजंस के खिलाफ। और क्यों मारेगा भाई, ऐसे कैसे मार देगा? कह रहा है एज क्योंकि, एज क्योंकि it contains over broad terms, क्योंकि इसमें लिखी हुई हैं बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी टर्म्स, ब्रॉड टर्म्स। कुछ साफ साफ नहीं लिखा हुआ, बस ऐसे लिखा हुआ है कि जो सरकार के खिलाफ वो आतंकवादी। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ऐसा लिखा नहीं होगा, एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको मैं। तो सरकार के खिलाफ तो कई चीज़ें हो सकती हैं, किसी ने हथियार उठाया वो भी सरकार के खिलाफ है, किसी ने सरकार के खिलाफ न्यूज़ छापी वो भी सरकार के खिलाफ है। तो ऐसी बहुत ब्रॉड टर्म्स इस बिल में दी गई हैं। और कह रहे हैं ये वही टर्म्स हैं that may cover individuals and organisations that may pose no threat to public order. कह रहे हैं ये वो टर्म्स हैं जो कवर कर सकती हैं ऐसे लोगों को और संस्थाओं को जो सीधे सीधे पोज करते ही नहीं हैं, खड़ा करते ही नहीं हैं किसी भी चुनौती को समाज में कानून के लिए, है ना। तो इस तरह से जो लोग सीधे साधे हैं, सिर्फ सरकार से नाराज हैं, सरकार के खिलाफ हैं, तो इनकी ओवर ब्रॉड टर्म्स की वजह से इस बिल की वो लोग भी नक्सलाइट बन जाएंगे। तो इसलिए संविधान की प्रोविजंस के खिलाफ हो सकता है। बिल की वो है may fall, fall foul of करना, किसी के खिलाफ जाना, टू कॉन्ट्राडिक्ट या कॉन्ट्राडिक्ट द नॉर्म्स। एक सेकंड रुकना, कॉन्ट्राडिक्ट द नॉर्म्स, ठीक है। इसी की तरह एक फाउल से बनने वाला एक और फ्रेज है क्राई फाउल। करवा दूं या सबको याद है? क्राई फाउल का मतलब होता है protest against injustice, to protest against injustice. इसकी कहानी पूरी बताई हुई है आपको फुटबॉल के गेम से, आज लेट हो जाएगा, लंबी हो जाएगी क्लास, है ना, फिर किसी क्लास में करवाऊंगा ये इडियम। क्राई फाउल करना, अपने खिलाफ होने वाले अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना। चलिए, इट की वर्ब है कंटेन्स, इट आया बिल के लिए, दैट आया टर्म्स के लिए, दैट की वर्ब है मे कवर। ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल्स के लिए अगेन दैट आया, वर्ब है इसकी मे पोज। पोज करना, किसी चुनौती को, चैलेंज को, डाउट को, शक को खड़ा करना, बेसिकली नेगेटिव चीज़ों को पैदा करने के लिए पोज नाम के वर्ड का इस्तेमाल होता है।
कह रहे जी the core of the proposed law appears to be the questionable term urban Naxal. कह रहा है जी जो कोर है, जो आधार है इस नए प्रपोज्ड लॉ का या बिल का, ये दिखाई देता है कि ये है ये वाली सवाल उठाए जाने वाली टर्म या शब्द जो है अर्बन नक्सल, शहरी नक्सल। इसमें बिल में ये टर्म लिखी हुई है जो सबसे ज़्यादा सवाल उठाने लायक है। कह रहा है जी even though the phrase itself does not find a place in the Maharashtra special public security bill. कह रहा है और ये तब जबकि ये जो अर्बन नक्सल फ्रेज है, ये शब्द है, इसको कोई जगह नहीं मिली हुई है, कोई प्लेस ये फाइंड नहीं करता है महाराष्ट्र के इस कानून में जिसका नाम है Maharashtra special public security bill 2024। ठीक है ना। तो ये और कहीं नहीं लिखा हुआ अर्बन नक्सल, सिर्फ इसी बिल में लिखा हुआ है। यानी समझ गए ना, थोड़ा ट्रिकी बिल है ये, शायद कानून जो है कोर्ट में टिक ना पाए। कोर की वर्ब है अपीयर्स, फ्रेज की वर्ब है डज नॉट फाइंड, फ्रेज की वर्ब है does not find. Find no place या नॉट फाइंड ए प्लेस, यानी किसी चीज़ को जगह ना मिलना, उसका मेंशन ना होना। कह रहे the statement of objects and reasons या S O R talks about safe houses and urban dens of the Maoist network in cities. देखो हर कानून का एक एस ओ आर होता है। एस ओ आर ये बताता है कि ये कानून क्या सोच के बनाया गया था। इसका फुल फॉर्म है statements of objects and reasons. S O R एक फुल फॉर्म लिखी गई है, इसलिए एस बड़ा है, ओ बड़ा है, आर बड़ा है, प्रॉपर नाउन है। ठीक है, फुल फॉर्म एस ओ आर की लिखी गई है। कह रहा है इस बिल का जो एस ओ आर डॉक्यूमेंट है ये बात करता है, टॉक अबाउट करता है दो चीज़ों की। पहला है सेफ हाउस, सुरक्षित पनाह, और दूसरा है अर्बन डेंस। डेन का मतलब होता है मांद, किसी जानवर के घर। अर्बन डेन यानी शहरों में बने हुए मांद या घर, बिल जो है माओइस्ट नेटवर्क्स के सिटीज में महाराष्ट्र की। तो इसका जिक्र करता है एस ओ आर का डॉक्यूमेंट। और क्या करता है, it claims that existing laws are inadequate. ये ये भी क्लेम करता है इसका एस ओ आर कि जो हाल में कानून हैं वो नाकाफ़ी हैं, अपर्याप्त हैं, इनएडिक्वेट हैं। अच्छा, और क्या क्लेम करता है, कह रहा है and that Naxal frontal organisations are active in the absence of a special law, कि बहुत सारी नक्सल फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनका मोर्चा है, फ्रंट है नक्सलाइट्स का, जो माओवादी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। कह रहे हैं ये ऑर्गेनाइजेशंस एक्टिव हैं ना मौजूदगी में, एब्सेंस में, अनुपस्थिति में किसी भी खास कानून की। तो ये बहाना इस बिल में दिया गया है, हम इस बिल को क्यों बना रहे हैं, एस ओ आर में लिखा हुआ है। इट की वो है क्लेम्स, क्लेम करता है दो चीज़ों को, दैट के बाद में लिखी गई है पहली चीज़ एग्जिस्टिंग लॉज आर इनएडिक्वेट, फिर दैट लगाया गया एंड के बाद, और दूसरी चीज़ लिखी गई है frontal Naxal frontal organisations are active. तो ये दो दावे इस बिल ने ठोक रखे हैं। कह रहा है जी given that several provisions in the state's bill are already found in the central law, the Unlawful Activities Prevention Act और UAPA, it is indeed a strange claim. कह रहा है लिख तो दिया लेकिन बड़ा अजीब सा लिखा है ये।
कह रहा है जी गिवन दैट, इस चीज़ को देखते हुए, गिवन दैट आपको पता है कंसीडरिंग बोलते हैं इसको, या इस चीज़ को देखते हुए, किस चीज़ को भाई, कि बहुत सारे कानून, बहुत सारी प्रोविजंस या धाराएँ इस स्टेट के बिल में, इस नए कानून में ये पहले से ही पाई जाती हैं सेंटर के कानून में, जिसका नाम है यूएपीए। कह रहा है इस चीज़ को देखते हुए कि इसकी सारी धाराएँ ऑलरेडी यूएपीए में रखी हुई हैं, तो फिर वास्तव में ये एक बड़ा अजीब सा दावा है कि कोई भी ऐसा प्रोविजन स्टेट में नहीं है। भाई सेंटर में लगा हुआ तो महाराष्ट्र में भी लगा हुआ है, महाराष्ट्र थोड़े ना बांग्लादेश में आता है, यूनियन का ही पार्ट है ना। तो यूनियन का बिल जब ऑलरेडी बना हुआ है यूएपीए, हम उससे ऑलरेडी परेशान हैं, उसके खिलाफ ऑलरेडी रिट्स लगी हुई हैं कोर्ट में, आप ये कह रहे हो कि हमें एक और कानून चाहिए क्योंकि ऐसा कोई कानून था नहीं, तो ये एक स्ट्रेंज सा क्लेम है। प्रोविजंस की वर्ब है आर, प्रोविजन का मतलब होता है नियम, कानून, धाराएँ, कलमें, ठीक है ना, वर्ब है इसकी आर, इट की वर्ब है इज। इंडीड यानी सच में, स्ट्रेंज यानी अजीब, क्लेम यानी दावा। गिवन दैट वाला चक्कर आप समझते हैं, क्योंकि प्रोविजंस नाम का एक नाउन आया था सब्जेक्ट बन के और उसकी वर्ब आई है आर, इसलिए आपने गिवन दैट का इस्तेमाल किया है। अगर ये आर वर्ब ना होती, अगर ये आर वर्ब ना होती तो फिर ये दैट भी निकल जाता, गिवन एक सीधा ऑब्जेक्ट लेता बिना दैट के। चलो नेक्स्ट पैराग्राफ पे आओ। The most serious provisions that allow for declaring organisations unlawful and make it an offence to be a member of और in any manner assisting और participating in meetings of such organisations are too widely worded. अब बता रहा है सबसे बड़ी कमी इस कानून की क्या है जो भी आया है महाराष्ट्र का। कह रहा है सबसे ज़्यादा सीरियस जो धाराएँ हैं, कलमें हैं, नियम हैं, जो अलाउ फॉर करते हैं, जो इजाज़त देते हैं, इंतजाम करते हैं, और क्या करने का कि आप डिक्लेयर कर दें, घोषित कर दें कुछ संस्थाओं को अनलॉफुल, कुछ संस्थाओं को गैर कानूनी, या फिर बना दें इस बात को एक अपराध, मेक इट कर दें एन ऑफेंस कि कोई भी मेंबर है ना, ऑफेंस की आप बना दें इस चीज़ को एक ऑफेंस, और वो चीज़ है मेंबर बनना, टू बी ए मेंबर, और मेंबर बनना या फिर किसी भी तरीके से इन एनी मैनर असिस्ट करना, हेल्प करना या फिर पार्टिसिपेट करना मीटिंग्स में ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस की। समझ गए ना? कुछ ऐसी धाराएँ इस बिल में हैं जिनका यूज़ करके आप किसी भी संस्था को गैरकानूनी बता देंगे और ये लिख देंगे कि इस संस्था में जो भी मेंबर बनेगा या बना हुआ है या कोई भी आदमी जो इसकी मीटिंग में पार्टिसिपेट करेगा या आएगा, असिस्ट करेगा, कह रहा है ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस की, कह रहा है ये प्रोविजंस जो हैं बहुत वाइडली वर्डेड है, बहुत बड़े स्केल पे वर्डेड है। समझ गए? अचानक से आपने बोल दिया ये कंपनी आज से गैर कानूनी है और अगले दिन पता लगा उस कंपनी का सारा स्टाफ जो आपने उठा लिया क्योंकि वो स्टाफ कंपनी की मीटिंग में गया हुआ था होटल में। तो ये बहुत बड़ी बड़ी टर्म्स हैं, इसमें बहुत लोगों को आप एक साथ अपने दायरे में ले पाओगे, इसलिए ये सबसे बड़ा इसका क्रिटिसिज्म है। प्रोविजंस की वर्ब है आर, दैट की वर्ब है अलाउ फॉर, दैट आया प्रोविजंस के लिए, दैट की दूसरी वर्ब है मेक।
चलिए सेंटेंस होपफुली समझ गए होंगे आप, है ना। प्रोविजन यही है कि किसी को भी अनलॉफुल, अनलॉफुल गैर कानूनी घोषित करें और उससे जुड़े हुए हर आदमी को, उसके परिवार के हर आदमी को, उससे जुड़े हुए हर रिश्तेदार को आप उठा करके जेल में डाल दें। इतनी पावर्स इस बिल के अंदर रखी हुई हैं, ठीक है ना। तो ये पावर्स बहुत वाइडली वर्डेड है। चलो, कह रहा है जी an organisation for instance can be a group और बॉडी ऑफ पर्सन्स। कह रहा है कोई भी संस्था एग्जाम्पल के लिए एक ग्रुप भी हो सकती है या कुछ लोगों का समूह भी हो सकता है। कह रहा है whether or not known by any name और रजिस्ट्रेशन, और हो सकता है हाँ या ना वो जानी जाती हो, नोन हो किसी नाम के द्वारा या बिना किसी नाम के या रजिस्ट्रेशन के। तो ऑर्गेनाइजेशन तो कुछ भी हो सकती है, आपकी फैमिली भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, अगर ऐसा है तो आपकी फैमिली को भी अनलॉफुल घोषित किया जा सकता है इस बिल में, है ना। तो ऑर्गेनाइजेशन वर्ड से कुछ समझ नहीं आया हमें, इसमें बहुत चीज़ें अपने दायरे में ले ली हैं। या तो यूँ लिखो रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन हो, संस्था हो, एनजीओ हो, है ना, उससे आप थोड़ी अपनी परिभाषा को सीमित करेंगे, ऐसा इस बिल में होना चाहिए था। ऑर्गेनाइजेशन की वर्ब है कैन बी और दूसरी वर्ब है नॉन, ठीक है। नॉन एक्चुअल में एडजेक्टिव है, वर्ब नहीं है, तो इसको मैं अलग कलर दे देता हूँ। ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। नॉन का मतलब होता है जाना, जाना जाना, और ये आया है बॉडी ऑफ पर्सन्स या ग्रुप के लिए। ऐसा ग्रुप या लोगों का समूह, बॉडी ऑफ पर्सन जो जाना जाता हो या ना जाता हो किसी नाम या रजिस्ट्रेशन से। कह रहा है unlawful activity includes not only words और actions that threaten public order but also anything that interferes with the administration of law और विद इट्स इंस्टीट्यूशन और पर्सनल। कह रहा है जो अनलॉफुल एक्टिविटी है, गैर कानूनी गतिविधियां हैं, आपने तो लिख दिया। कह रहा है ये भी शामिल करता है ना केवल शब्दों को और हरकतों को, और वो शब्द हरकत जो थ्रेटन करें, चुनौती दें समाज में कानून व्यवस्था को, पब्लिक ऑर्डर को। कह रहे हैं ना केवल इस चीज़ को ये इंक्लूड करता है, बल्कि ये हर एक चीज़ को कर सकता है, एनीथिंग को कर सकता है जो इंटरफेयर विद करे, जो दखल अंदाजी दे प्रशासन में, एडमिनिस्ट्रेशन में, लॉ की, या फिर इसके इंस्टीट्यूशंस की, या फिर पर्सनल की। तो वहाँ पे अगर आपने, आप अपने घर में बहुत सारे हथियार रख के बैठे हो तब भी अनलॉफुल एक्टिविटी है, और अगर आपने चौराहे पे पुलिस वाले से बदतमीजी की या किसी तरह से आपने बहस की, वो भी अनलॉफुल एक्टिविटी है। समझ गए ना। तो इतना ज़्यादा बड़ी परिभाषा आपने दे दी है, उस पर भी लग जाएगा, हथियार वाले पे भी ये कानून, और जो पुलिस वाले से, ट्रैफिक वाले से बदतमीजी कर गया उस पर भी ये कानून लग जाएगा। तो ये सब चीज़ें अगर इस कानून के दायरे में आएंगी तो हर आदमी इससे दबेगा, ये कहना है इस बिल का, इस जो है आर्टिकल का। अनलॉफुल एक्टिविटीज़ की वो इंक्लूड्स, इट इंक्लूड्स ना केवल words and actions but also हर वो चीज़ जो इंटरफेयर विद करे, जो दखल अंदाजी दे सरकार के कामकाज में। वर्ड एक्शंस के लिए दैट आया है, रिलेटिव प्रोनाउन, दैट की वर्ब है थ्रेटन, थ्रेटन करना, चुनौती देना। पर्सनल वर्ड को देख लेना, ये एक प्लूरल नाउन है, इसके पीछे एस लगता नहीं है। पर्सनल का मतलब होता है किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले लोगों का ग्रुप। पुलिस पर्सनल यानी पुलिस वाले, समझ गए ना। म्यूनसिपालिटी पर्सनल यानी नगर पालिका में काम करने वाले सभी लोग। चलिए, आ, ऐसे कौन कौन से नाउन्स हैं मैं लिख देता हूँ, शायद मैं आज लिखना भूल गया, लिख के लाने वाला था, जस्ट अ मिनट। ऐसे सारे नाउन्स जिनके पीछे एस नहीं आता और वो हमेशा प्लूरल ट्रीट होते हैं, उनकी लिस्ट बनेगी कुछ ऐसी ही। कैटल, जेंट्री, जेंट्री, जेंट्री का मतलब होता है खानदानी कुलीन लोग, पैसे वाले लोग किसी भी एरिया के, है ना। वर्मिन, वर्मिन होते हैं कीड़े, छिपकली, कॉकरोच। स्वाइन, सुअर, ठीक है। पुलिस एंड पर्सनल। पीपल भी लिख लेना इसमें, पीपल भी हमेशा प्लूरल होता है, पीछे एस लगाने की जरूरत नहीं होती। तो ये पांचों नाउन्स याद रखना भाई, चार पांच ही हैं, इनके पीछे एस कभी भी नहीं आएगा, हमेशा प्लूरल होंगे बिना एस के। आगे कह रहे हैं जी in effect this may cover any organised protest protest. कह रहा है असर अगर इसका देखा जाए, असल में देखा जाए, असर में देखा जाए तो ये कवर कर सकता है किसी भी ऑर्गेनाइज्ड वे में होने वाले प्रोटेस्ट को सरकार के खिलाफ। कह रहे it not only includes promoting violence and the use of firearms और explosives but also encouraging or preaching disobedience to established law and its institutions. कह रहा है जी ये इंक्लूड ना, ना केवल इंक्लूड करता है, ना केवल इस कानून में शामिल है। पहली चीज़ तो ये प्रमोट करना वायलेंस को, हिंसा को, या इस्तेमाल करना फायर आर्म्स का, वेपन्स का या एक्सप्लोसिव्स का, बारूद का। कह रहा है इस कानून में ये तो है ही, ये तो होना भी चाहिए, ये तो है ही। कह रहा है बल्कि साथ ही साथ ये इसको भी इंक्लूड करेगा, और किस चीज़ को, एनकरेज करने को या प्रीच करने को, बढ़ावा देने को या सिखाने को। प्रीच करना यानी सिखाना, एनकरेज करना यानी बढ़ावा देना। सरकार के खिलाफ डिसओबीडियंस को, अवज्ञा को, जो है इस्टेब्लिश्ड लॉ और इसके इंस्टीट्यूशंस के लिए, ठीक है ना। तो अगर आपने सरकार के किसी ऑर्डर को माना नहीं, लोगों को बोल दिया कि मत मानो, तो आप उस केस में भी अर्बन नक्सलाइट हो जाएंगे, इस कानून के अंदर आपको भी आतंकवादी मान लेंगे। इट की वर्ब है इंक्लूड्स, ना केवल इंक्लूड करेगा प्रमोटिंग एंड यूज, बल्कि क्या क्या करेगा साथ में, but also encouraging and preaching, ठीक है ना। तो नॉट ओनली बट ऑल्सो से दोनों चीज़ों को जोड़ा गया है। प्रीच करना यानी किसी चीज़ के बारे में सिखाना या पाठ देना। प्रीचर कौन होता है? जो आपको शिक्षा दे। सेंटेंस में एक एरर है, ढूंढ के बताओ। अभी इस कॉन्सेप्ट को क्लास के लास्ट में समझाऊंगा एक दो सेंटेंसेस के बाद, ठीक है। ढूंढो कहाँ है वो एरर। कह रहा है this may be interpreted to include protest against or even condemnation of police excess. कह रहा है इस चीज़ को इंटरप्रेट किया जा सकता है, ऊपर वाली बात को, इस चीज़ को ऐसे एक्सप्लेन किया जा सकता है, कैसे भाई, कि ये इंक्लूड करेगा, ये कानून शामिल रखेगा अपने अंदर प्रोटेस्ट को या सरकार के खिलाफ विरोध को, जो या तो अगेंस्ट है सरकार के, या फिर अगर आपने कंडेमनेशन भी कर दिया, आपने आलोचना भी कर दी पुलिस की ज्यादतियों की, पुलिस एक्सेस की, जो मैंने आपको बताया था ना, चौराहे पे पुलिस वाले ने आपसे कुछ कहा, आपने उससे कहा, उसने लगा कि आप बदतमीजी कर रहे हैं, आप पे कानून लग गया। तो कंडेमनेशन और प्रोटेस्ट भी पुलिस की जातियों के खिलाफ, एक्सेस के खिलाफ भी इसमें शामिल हो जाएगा, इस कानून का पार्ट बन जाएगा। और क्या होगा, कह रहा है जी कस्टोडियल वायलेंस और एनी मिसकैरेज ऑफ जस्टिस। तो चाहे तो पुलिस की एक्सेस के खिलाफ हो, जातियों के खिलाफ हो, या पुलिस की कस्टडी में होने वाली मारपीट के खिलाफ हो, या फिर किसी भी विफलता के खिलाफ हो, मिसकैरेज के खिलाफ हो, जो है जस्टिस देने में। तो अगर कुछ भी आपने बोल दिया, you are an urban Naxalite. This की वर्ब है मे बी इंटरप्रेटेड। इंटरप्रेट करना, किसी चीज़ को एक्सप्लेन करना और आसान शब्दों में उसकी व्याख्या करना। चलिए, एक्सेस यानी ज्यादतियाँ, है ना, जो कभी-कभी पुलिस वाले, आर्मी वाले कर भी देते हैं ना, अपनी पावर का फ़ायदा उठा के, वर्दी का फ़ायदा लेकर के, उसको बोलते हैं एक्सेस। कंडेमनेशन यानी किसी की आलोचना, हैवी क्रिटिसिज्म। मिसकैरेज यानी विफलता, किसी चीज़ में फेलियर जब आता है उसको बोलते हैं मिसकैरेज। मिसकैरेज ऑफ जस्टिस यानी न्याय देने में, इंसाफ देने में सरकार की विफलता। कह रहे while committing, while committing an unlawful activity may entail a jail term of up to 7 years. Even one who is not a member of an unlawful organization can be jailed for 2 years on the charge of soliciting aid for it. कह रहे जी जहां कमिट करना किसी गैर कानूनी एक्टिविटी को, वो काम एंटेल कर सकता है, लीड टू कर सकता है, रिजल्ट इन हो सकता है। एंटेल करना किसी चीज़ की तरफ, नतीजे की तरफ ले जाना। कह रहे जहां गलत काम करना जरूरी बना देगा या लीड टू कर देगा एक जेल टर्म की तरफ, सजा की तरफ, जो है 7 सालों तक की, अप टू 7 ईयर्स। कह रहे यहाँ तक कि उस आदमी के लिए भी जो मेंबर ही नहीं है किसी गैर कानूनी संस्था का, अनलॉ ऑर्गेनाइजेशन जो है, ऑर्गेनाइजेशन का, अनलॉफुल संस्था का। कह रहा है ऐसा आदमी भी जेल किया जा सकता है 2 सालों के लिए इस चार्ज पे, इस आरोप पे, जो है सॉलिसिट करने का, इकट्ठा करने का, मांगने का मदद को इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए। भाई आदमी कोई किसी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट तो है नहीं, गलत ऑर्गेनाइजेशन का, फिर भी इस कानून के तहत उसको 2 साल अंदर डाल सकते हैं अगर उसने कोई भी रिश्ता भी रखा हुआ उस ऑर्गेनाइजेशन से, उसके लिए उसने कोई प्रचार किया हो, कभी उसके लिए एड मांगी हो, पैसा इकट्ठा किया हो। और कह रहा है और 3 years for promoting a meeting of the organisation, 3 साल की सज़ा हो सकती है अगर किसी मीटिंग को उसने प्रमोट किया हो इस संस्था की। समझ गए ना, संस्था में जो है उसको तो 7 साल, जो संस्था से हल्का फुल्का जुड़ा हुआ है उसको 2 साल, और जो मीटिंग के लिए कभी प्रचार करता हुआ पाया गया तो उसको 3 साल। चलिए, कमिटिंग की वर्ब है मे इंटेल, इंटेल करना, नेसेसिटेट करना, रिक्वायर या लीड टू करना। वन की वर्ब है कैन बी जेल्ड। वन एक इंडेफिनिट प्रोनाउन है और इसका मतलब होगा कोई भी इंसान, वन कोई भी आदमी, कोई भी औरत। वन के लिए आया है हु, हु की वर्ब है इस। सॉलिसिट करना, कैनवस करना, किसी चीज़ को मांगना, सपोर्ट को, वोट को, हेल्प को, एडवाइस को, है ना, सॉलिसिट।
कह रहे the most draconian provisions are the ones empowering the government to seize any house और बिल्डिंग। सबसे ज़्यादा दमनकारी जो प्रोविजंस कानून या कलमें हैं, धाराएं हैं इस कानून की, ये वो वाली हैं, वंस हैं जो एम्पावर कर रही हैं, ताकत दे रही हैं सरकार को कि वो कब्जे में ले ले किसी भी घर और भवन को, बिल्डिंग को। और कौन सा भवन बिल्डिंग? कह रहा है जी where unlawful activities take place, जहाँ पे गैर कानूनी गतिविधियाँ सरकार के हिसाब से हुई हैं, टेक प्लेस कर चुकी हैं। और क्या करे? एविक्ट इट्स ऑक्यूपेंट्स, बाहर निकाल दे इस बिल्डिंग और घर में रहने वालों को, and take over its money and assets, और सारी संपत्ति और एसेट जो है उस बिल्डिंग और हाउस की उसको कब्जे में ले ले, टेक ओवर कर ले। तो ये सबसे ज़्यादा ड्रैकोनियन प्रोविजंस हैं, क्योंकि सरकार के हिसाब से अनलॉफुल एक्टिविटी कुछ भी हो सकती है, सरकार का विरोध करना भी अनलॉफुल है। तो आपका घर आपका सरकार कब्जे में ले ले, घर से आपको निकाल दे, बिल्डिंग तोड़ दे आपकी, तो ये सबसे ज़्यादा दमनकारी प्रोविजंस हैं इस कानून के। प्रोविजंस की वर्ब है आर ड्रैकोनियन, यानी ड्राको से बना हुआ वर्ड, हैवी हैंडेड बोल सकते हैं इसको, कड़ा सख्त बेरहम बोल सकते हैं। हैवी हैंडेड वर्ड, वर्ड को अंडर हैंडेड वर्ड से कंफ्यूज मत करना। अंडर हैंडेड का मतलब होता है चालाकी भरा, डिसेप्शन या धोखे भरा, टेबल के नीचे से हाथ देके अंडर हैंडेड काम कर रहे हो आप, समझ पा रहे हो ना। तो हैवी हैंडेड शक्ति वाला, अंडर हैंडेड बेईमानी या चालाकी वाला, दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं, अलग अलग तरीके से इनको देखना है। चलिए, एक्टिविटीज़ की वो है टेक प्लेस, एविक्ट करना, खाली करना, डिस्क्लोज करवाना, किसी को निकाल देना। ऑक्यूपेंट्स यानी जो ऑक्यूपाई करके बैठे हैं किसी बिल्डिंग को, उस घर में बिल्डिंग में रहने वाले लोग। कह रहा है the bill is expected to lapse as the current assembly may have already held. अब लास्ट में क्या है, मूवी का स्पॉइलर है, आप पूरी मूवी देख लेते हो ना, तो लास्ट में कई बार दिखाता है ना ये मूवी में जो भी कुछ हुआ वो सपना देख रहा था हीरो, तो कुछ ऐसा ही आपको लास्ट सेंटेंस में मीनिंग जो है निकलेगा, है ना, वैसी फीलिंग आएगी आपको। कह रहा है जी हम तो मजाक कर रहे थे, the bill is expected to lapse, हमें पता है ये बिल लैप्स होने ही वाला है, ये बिल परवान नहीं चढ़ेगा। लैप्स होना है किसी चीज़ का समाप्त हो जाना, क्योंकि उस पर कोई एक्शन नहीं होगा तो बिल अपने आप खत्म हो जाता है। अच्छा क्यों होगा ऐसा? कह रहा है as the current assembly may have already held its last session before elections later this year, क्योंकि करंट जो असेंबली है हो सकता है वो ऑलरेडी हेल्ड कर चुकी है अपने आखिरी सेशन को इलेक्शन से पहले इस साल। तो अब सेशन कोई और लगता नहीं है होगा असेंबली का, विधानसभा का, महाराष्ट्र की, क्योंकि इलेक्शन होने वाले हैं। तो कह रहा है बिल तो लैप्स होना ही है। कह रहा है लेकिन हुआ क्या, हुआ ये, but the questionable intent may survive into future regimes too. लेकिन जो सवाल उठाने लायक जो नीयत है सरकार की इस बिल के जरिए, वो हो सकता है सर्वाइव कर जाए आगे आने वाले प्रशासन में, रिजीम्स में भी। तो ये बिल तो सिर्फ हमने इसकी बात की लंबी चौड़ी, इस बिल को सिर्फ सरकार लाई है और ये लैप्स ही होगा, हमें पता भी है, होने वाला कुछ नहीं है। लेकिन एक चीज़ पता लग गई सरकार क्या सोचती है, इसकी ये इंटेंशन आगे वाले प्रशासन में आने वाले टाइम में हम देख पाएंगे। बिल की वर्ब है is expected, it is expected to lapse, assembly की वर्ब है मे हैव हेल्ड, इंटेंट की वर्ब है मे सर्वाइव, सर्वाइव करना किसी चीज़ का आगे तक जिंदा रहना। रिजीम, डिस्पेंसेशन, एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन, रेन, याद है ना। चलिए, रैप अप करेंगे क्लास को। एक कॉन्सेप्ट जो ऊपर रह गया था इसको फटाफट से देख लो। कॉन्सेप्ट ये कहता है जी नॉट ओनली बट ऑल्सो के बाद में सेम टाइप ऑफ वर्ड्स आएंगे, एक ही तरह की चीज़ों को कनेक्ट करने वाला ये को जो है कोरिलेटिव कंजंक्शनल पेयर है। नाम पे मत जाओ, कोरिलेटिव कंजंक्शन, ये दोनों साथ आते हैं, नॉट ओनली बट ऑल्सो। याद ये रखना है कि एक तरह की चीज़ों को ये जोड़ेंगे, और दूसरा नॉट ओनली को कभी-कभी नॉट जस्ट भी लिखा जा सकता है, और बट ऑल्सो में से कभी-कभी ऑल्सो निकाला भी जा सकता है, ठीक है ना। तो याद रखना इस बात को, जरूरी नहीं है बट ऑल्सो हमेशा लिखा हो, कभी-कभी बट से भी काम चल जाएगा। चलो अब सेंटेंस देखो बना के। The model was not only exceptionally beautiful but also smart and witty. जो मॉडल थी ना केवल बहुत ज़्यादा बहुत एक्सेप्शनली सुंदर थी, बल्कि वो स्मार्ट और विटी भी थी, बहुत ही तेज़ तर्रार और है ना स्मार्ट थी, दोनों ही चीज़ें थी। नॉट ओनली के बाद में आपने लिखा है एक्सेप्शनली ब्यूटीफुल नाम का एडजेक्टिव। अब आप बोलोगे सर एक्सेप्शनली तो एडवर्ब है। हाँ भाई साहब, एडवर्ब एडजेक्टिव के लिए आती है। नॉट ओनली ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल कितनी, बहुत ज़्यादा एक्सेप्शनली, तो नॉट ओनली से ब्यूटीफुल जुड़ा हुआ है, एक्सेप्शनली तो इस ब्यूटीफुल के लिए आया हुआ एडिशनल इंफॉर्मेशन है। तो बट ऑल्सो से क्या जुड़ा हुआ है, बट ऑल्सो से जुड़ा हुआ है स्मार्ट एंड विटी, अगेन दो एडजेक्टिव्स जुड़े हुए हैं। अब आप बोलोगे सर दो कैसे, एडजेक्टिव से एडजेक्टिव जुड़ा हुआ है, चाहे एक से पांच जुड़े हों चाहे पांच से दो जुड़े हों, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो पहला एडजेक्टिव ब्यूटीफुल है और दूसरा एडजेक्टिव है स्मार्ट एंड विटी, दोनों को ना केवल नॉट ओनली बट ऑल्सो से जुड़ा हुआ है। सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये सेंटेंस देखो, the model not just won the beauty show but the hearts of everyone. Model ने जीत लिया ना केवल ब्यूटी शो को बल्कि हर आदमी के हार्ट को, हर आदमी के दिल को भी। नॉट ओनली को हमने नॉट जस्ट लिखा हुआ है जो बिल्कुल सही है, मैंने आपको बताया था। बट ऑल्सो में से मैंने ऑल्सो निकाला हुआ है, बट लिखा हुआ है, और ये भी बिल्कुल सही है, गलती इसमें नहीं है। गलती है जी नॉट जस्ट के बाद में क्या लिखा हुआ है, वन नाम की वर्ब लिखी हुई है, और बट ऑल्सो में जो ऑल्सो लिखा नहीं, इसके बाद में रखा हुआ है हार्ट्स नाम का नाउन। तो नाउन और वर्ब आपस में नहीं जुड़ सकते, नहीं जुड़ सकते। तो क्या करूं, देखो इस वर्ब के बाद में एक नाउन और आ रहा है ब्यूटी शो। एक्चुअल में मुझे ये बोलना था मॉडल ने जीता ना केवल ब्यूटी शो को बल्कि लोगों के दिल को। तो हार्ट और ब्यूटी शो के लिए नॉट ओनली बट ऑल्सो इस्तेमाल होंगे, समझ पा रहे हो। और ये जो वन मैंने रखा है इसको चुपचाप उठाना है और नॉट जस्ट से पहले रख देना है, सेंटेंस सही हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको देखना होगा नॉट ओनली बट ऑल्सो एक ही तरह के वर्ड्स को जोड़ रहे हो। हिंदी में बोल के देख लो ना, मॉडल ने जीता ना केवल ब्यूटी शो बल्कि सबका दिल, ठीक है ना। तो हिंदी से इंग्लिश ही बन रही है, एक तरह के वर्ड्स ही जुड़ेंगे। जीता दोनों चीजें तो जीता बाहर आ गया। The company improved not only its products but also enhance customer service. Company ने इंप्रूव किया ना केवल अपने प्रोडक्ट्स को बल्कि इनहेंस भी कर दिया कस्टमर सर्विस को। इंप्रूव्ड, देखो नॉट ओनली के पहले क्या रखा हुआ है, बाद में क्या रखा हुआ है, इट्स प्रोडक्ट्स।
ठीक है, और बट ऑल्सो के बाद में क्या रखा हुआ है, इनहेंस नाम की वर्ब। अगर वर्ब से वर्ब जुड़े, वर्ब से वर्ब जुड़े तो मुझे इस इंप्रूव्ड वर्ब को, इस इंप्रूव्ड वर्ब को नॉट ओनली के बाद रखना चाहिए। समझ पा रहे हो इस बात को? कंपनी ने ना केवल इंप्रूव किया अपने प्रोडक्ट्स बल्कि उसने बढ़ा भी दिया कस्टमर सर्विस। ऐसे सेंटेंस बनना चाहिए। तो इस तरीके से आपको आगे पीछे करके बनाना पड़ेगा सेंटेंस। इंप्रूव्ड जो मैंने पहले रखा हुआ था वो गलत है, मुझे बाद में रखना चाहिए, दोनों वर्ब्स जुड़ जाएं। The new policy will reduce not only waste but also save money. नई पॉलिसी रिड्यूस करेगी ना केवल वेस्ट को बल्कि सेव भी करेगी पैसे को। बट ऑल्सो के बाद देख लो क्या रखा हुआ है, बट ऑल्सो के बाद रखा हुआ है सेव नाम का एडजेक्टिव। ठीक है बात, तो नॉट ओनली के बाद भी सेव नाम की वर्ब रखी हुई है, तो नॉट ओनली के बाद भी कोई आपके पास एक वर्ब आनी चाहिए और वर्ब है विल रिड्यूस। रिड्यूस को उठाओ और नॉट ओनली के बाद में रख दो। ठीक है, यहाँ से उठा रहा हूँ और यहाँ पे रख रहा हूँ, तो दोनों वर्ब्स आपस में जुड़ गई। ये पॉलिसी ना केवल रिड्यूस करेगी बल्कि पैसे को भी सेव करेगी। विल को मैंने बाहर रखा है नॉट ओनली से, क्योंकि विल दोनों जगह लगेगा, जो कॉमन होता है वो बाहर आ जाता है। यहाँ कंपनी कॉमन थी तो कॉमन कंपनी आ गई, यहाँ मॉडल और इसकी वर्ब कॉमन है तो ये बाहर आ गया है ना, यहाँ पॉलिसी कॉमन है तो ये विल के साथ में बाहर आ गया। चलो अब लास्ट में ध्यान से देखना, इसका एडवांस्ड फॉर्म दिखा रहा हूँ, अगर ना समझ पाओ तो लोड मत लेना, अलग से एक वीडियो की हुई है वहाँ आप सीख लेना, ठीक है, आधा घंटा लगेगा। लास्ट कॉन्सेप्ट ये कहता है the car's design was not only sleek but also it was very fuel efficient. Car का डिज़ाइन ना केवल बहुत स्लीक था, स्लीक मतलब एकदम सुंदर सा पतला सा, बड़ी लंबी चौड़ी कार नहीं थी, एकदम स्लीक डिज़ाइन था उसका, पैनापन था, बल्कि वो फ्यूल एफिशिएंट भी थी, बहुत अच्छी माइलेज भी देती थी। बट ऑल्सो के बाद में क्या लिखा हुआ है, बट ऑल्सो के साथ में लिखा हुआ है इट, इट आया कार के लिए। और नॉट ओनली के बाद में क्या लिखा हुआ है, नॉट ओनली के बाद में लिखा हुआ है स्लीक नाम का एडजेक्टिव, स्लीक मतलब पैना। सेंटेंस का कुछ मीनिंग निकल नहीं रहा। बट ऑल्सो के बाद में वर्ब नहीं आ रही, बट ऑल्सो के बाद में कोई एडजेक्टिव नहीं आ रहा, बट ऑल्सो के बाद में पूरा क्लोज आ रहा है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि कार का डिजाइन है यहाँ पे सब्जेक्ट, समझ पाए इस बात को? यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, कार का डिजाइन, और दूसरा सब्जेक्ट क्या है, इट। यहाँ पे दो अलग अलग सब्जेक्ट आ रहे हैं, पहला सब्जेक्ट है कार का डिजाइन और दूसरा सब्जेक्ट है कार खुद। जब सेंटेंस में दो सब्जेक्ट ही अलग अलग आ जाएं, देखो यहाँ पे मॉडल ही सब्जेक्ट है, वही सुंदर है वही स्मार्ट है, यहाँ पे वही जीती है दिल को और वही जीती है शो को। यहाँ पे कंपनी ने इंप्रूव किया प्रोडक्ट, कंपनी ने इन्हांस किया कस्टमर सर्विस को, यहाँ पे पॉलिसी ने रिड्यूस किया वेस्ट को और पॉलिसी ने पैसा को सेव किया। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ, डिज़ाइन था सुंदर और कार थी फ्यूल एफिशिएंट, यानी दो सब्जेक्ट अलग अलग आ चुके हैं। तो बट ऑल्सो के बाद में भी क्लोज आएगा और यही काम आपको नॉट ओनली के साथ भी करना पड़ेगा। ध्यान से देखो, नॉट ओनली की पोजीशन सेंटेंस के शुरू में आएगी, क्लोज से क्लोज मिल गया, हमारी रिक्वायरमेंट पूरी हो गई। समझ गए इतनी बात? नॉट ओनली शुरू में क्यों आया? सब्जेक्ट वर्ब इसके बाद आ गया पूरा, बट ऑल्सो के बाद में सब्जेक्ट वर्ब पूरा आ गया। नॉट ओनली बट ऑल्सो एक तरह की चीज़ों को मिलाते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है, इतना करने के बाद में आपको नॉट ओनली के बाद में इन्वर्जन देना होगा। नॉट ओनली एक नेगेटिव एडवर्ब है, पंद्रह बीस वर्ब्स एडवर्ब्स करवाई हुई हैं मैंने आपको, जो सेंटेंस में शुरू में आ जाएं तो हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट से पहले ले आती हैं। यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है वॉज, नॉट ओनली के शुरू में आने की वजह से इस वॉज की पोजीशन को आपको यहाँ लाना पड़ेगा। Not only was the car design sleek but also it was very fuel efficient. Clause अभी भी नॉट ओनली के बाद है, लेकिन इन्वर्टेड है क्योंकि नॉट ओनली शुरू में आने पे हेल्पिंग वर्ब को अपनी तरफ खींच लाता है। ठीक है, तो ये नेगेटिव एडवर्ब वाला कॉन्सेप्ट अलग से करवाया हुआ आपको, नॉट ओनली वो वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी अप्लाई करना है। होपफुली एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जो स्ट्रक्चर है, ये कॉम्प्लेक्स जो कॉन्सेप्ट है, मैंने पाँच मिनट में आपको समझाने की कोशिश की। इस कॉन्सेप्ट के लिए एक अलग से वीडियो है, मैं कोशिश करूंगा यहाँ डाल देता हूँ, याद रह गया तो उससे आप जो है कवर कर लेना। लास्ट क्वेश्चन आपको दे रहे हैं एज होमवर्क, इसी को फॉर्मूला को अप्लाई करना है और बताओ मुझे इस सेंटेंस को कैसे सही करेंगे आप। The teacher not only inspires her students but the principal also motivates the entire staff. Teacher ना केवल स्टूडेंट्स को इंस्पायर करता है बल्कि प्रिंसिपल पूरे स्टाफ को मोटिवेट भी करता है। कमेंट्स में डालो, सही गलत आपको कमेंट्स में बता देंगे। चलिए अब आते हैं रैपअप करके क्लास को अपने क्विज पे। आर्टिकल थोड़ा चैलेंजिंग था लेकिन क्विज मैंने आसान बना दिया। इस बिल का क्या होने वाला है, लाइकली फ्यूचर क्या है इस बिल का, लास्ट सेंटेंस में इसका आंसर आपको मिल जाएगा, खुद से ट्राई दो। फर्स्ट कमेंट में इस वीडियो के नीचे आंसर मैंने डाल दिया है। सेकंड में प्राइमरी कंसर्न क्या है महाराष्ट्र के बिल को लेकर के इस आर्टिकल में, सबसे बड़ी चिंता क्या है, इस आर्टिकल से क्या नुकसान होगा। मेरे ख्याल से बड़ा इजी आर्टिकल, बड़ा, बड़ा इजी क्वेश्चन है, जिसने आर्टिकल पढ़ा है एक मिनट में आप इसका आंसर निकाल सकते हो। वीडियो के नीचे फर्स्ट पिन कमेंट में आंसर्स डाल दिए गए हैं, टेक हेल्प फ्रॉम द, ठीक है ना, आंसर शीट। यहाँ पे आपको डबल फिलर्स हैं, दो आपको ब्लैंक्स दिए गए हैं और चार वर्ड्स हैं। एक ही वर्ड इनमें से ऐसा है जो दोनों ब्लैंक्स में आ जाएगा। मान लीजिए यहाँ भी एडमिनिस्ट्रेशन आ रहा हो और यहाँ भी आ रहा हो, या फिर रिजीम हो तो यहाँ भी रिजीम आ रहा हो, यहाँ भी रिजीम आ रहा हो। तो इनमें से कौन सा वो वर्ड है जिसके दो मीनिंग्स निकलते हैं और दोनों मीनिंग इन दोनों ब्लैंक्स में फुलफिल करेंगे, सेंटेंस को मीनिंगफुल बनाएंगे। ऐसे क्वेश्चन बैंक्स में खूब आ रहे हैं आजकल, एसएससी में भी देखे गए हैं, जरूर से इसको ट्राई देना है। फर्स्ट कमेंट में इसका आंसर भी डाल दिया। हैवी हैंडेड और अंडर हैंडेड के बीच का फर्क पूछा है, पाँचवें छठवें दोनों, दोनों में करवाया था आपको। रेन इन फ्रेजल वर्ब का मीनिंग आपसे पूछा है, रेन इन करना क्या होता है। ड्रैकोनियन के साथ में कौन सा वर्ड फिट बैठेगा, ड्रैकोनियन इंटेंट, ड्रैकोनियन प्रीचिंग या ड्रैकोनियन सैंक्शंस। चलो मैं और आसान बना देता हूँ।
दो में से एक बताना है आपको, ठीक है। लास्ट में आपको दो वर्ड चूज करने हैं, कैनवस और कैनवस, एक डबल एस वाला एक सिंगल एस वाला। चेक करो कैनवस और कैनवस में क्या फ़र्क है और कौन सा मीनिंग इस सेंटेंस को मीनिंगफुल बनाएगा। और ऑलरेडी करवा चुके हैं आपको, कुछ भी नया नहीं है, बड़े समझ गए ना, आधे आधे सेकंड के क्वेश्चन हैं। दो एरर्स मिलेंगी दसवें ग्यारहवें में, पहली मिल सकती है इस वर्ड की वजह से, कैटल की वजह से, और दूसरी मिल सकती है इस नॉट ओनली की पोजीशन की वजह से। फर्स्ट कमेंट में आंसर रखे हैं, चेक करके बताओ आउट ऑफ इलेवन कितने मार्क्स मिले। कल लेंगे आपसे मुलाकात। आज की क्लास थोड़ी चैलेंजिंग थी, कैसी लगी? जो बच्चे लास्ट तक देखते हैं मेरे साथ, पीडी लिखा करो सर, पूरा देखा और सब समझ में आया हो, इंटरेस्टिंग लगाओ तो पीडीआई लिख दिया करो। आपका वोट देने का, फीडबैक देने का तरीका है कमेंट सेक्शन में।